Hello friends, मैं Shweta Oberoi, astrologer, numerologist, vastu specialist. एक लंबे समय के बाद आज फिर मैं आपके लिए वीडियो बनाकर लाई हूँ। कल सोमवार है और अमावस्या भी है। सोमवार पर आने वाली अमावस्या को मौनी अमावस्या कहा जाता है और इस दिन मौन रहने का एक खास महत्व है कि अगर आप पूरा दिन मौन नहीं रह सकते कोई बात नहीं, आप आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए, जितना समय के लिए आप रहना चाहें उस समय के लिए आप मौन रहें, मौन को धारण करें, मनन करें, मेडिटेशन करें, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहता है। अमावस्या का एक खास महत्व और भी है कि इस दिन पितरों के लिए दान किया जाता है और अमावस्या शनि महाराज से भी संबंधित है। तो जिनकी साढ़े साती चल रही है या ढैया चल रही है या जिनकी साढ़े साती ख़त्म होने वाली है, धनु राशि वालों की, जैसे मकर राशि वालों की दूसरी ढैया चल रही है और कुंभ राशि वालों के लिए पहला ढैया है, तो उनके लिए मैं ये कहूँगी कि वो रुद्राभिषेक ज़रूर करवाएं कल अमावस्या के दिन। अगर वो रुद्राभिषेक करवाते हैं तो उसका उनको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो कोशिश कीजिए कि कल के दिन अपने पितरों के लिए कुछ दान ज़रूर करें। घर में खीर बनाएं तो खीर आप मंदिर में भी भेजें, दूध का दान आप कर सकते हैं, रुद्राभिषेक आप करवा सकते हैं। तो अपने पितरों के लिए ज़रूर करें, अपने घर परिवार, जिन लोगों की लाइफ में बार बार अड़चने आ रही हैं, बहुत मेहनत करने के बाद भी पूरा रिजल्ट नहीं जिनको मिल रहा, उनके लिए है ये कि वो कल के दिन अमावस्या के दिन अपने पितरों के लिए दान करें, रुद्राभिषेक करवाएं, मौन धारण करें, ताकि उनके उन्हें पितरों का ब्लेसिंग ज़रूर मिले। तो कल के दिन अपने पितरों के लिए ज़रूर दान करें, उनको उनकी शांति के लिए प्रार्थना करें। पीपल के पेड़ पर दिया ज़रूर जलाएं और वहाँ पर खीर भी ज़रूर रख के आएँ, क्योंकि पीपल के पेड़ पर रखने से आपके पितृ प्रसन्न होते हैं। कौवे को, कुत्ते को और गाय को अगर आप थोड़ा भोजन दे सकते हैं कल के दिन तो ये बहुत अच्छा रहेगा, ताकि आपको आपकी अगर कुंडली में पितृदोष है तो उससे आपको मुक्ति मिले, उनसे आपको रिलीफ मिले, आने वाला भावी जीवन आपके लिए अच्छा रहे। और नए साल के लिए भी हम ऐसे ही वीडियो बनाएंगे कि आप क्या करें आने वाले नए साल के लिए, किस तरह से उसका शुभारंभ करें। तो मेरी अगली वीडियो के लिए मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे नोट बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं ताकि नेक्स्ट वीडियो आपको ज़रूर मिले। हमारी यही शुभकामनाएं कि आप अपने जीवन में हमेशा सुखी रहें, समृद्ध रहें। जय माता दी।